हेलो बूर्डिंग वेल्कम बैक टू माई यूटूब चैनल विक्ट्री बालोजी क्लासिस आज के इस वीडियो में आपको मुनेरा जगत के बारे में बताऊंगा इसके पहले के वीडियो में आपने देखा था कि आरेच विटिकर ने फाइव किंग्डम क्लास्पिक्रिक्रि और पुड़े दुनिया के और्गनिज्म को पांच भागों में यह पांच जगत में बांट दिया जिसमें मैंने आपको पताया था मोनेरा पोटिस्टा फंजाई एनमिलिया और एक फलांटी तो सभी को वन बाइवन करके हम देखेंगे और पांच किंडम में बांटने के व यॉन्स है वायराडस है लाइकन से इसमें अर्फ विटिकर ने उसकी चर्चा नहीं कि उसका अलग गुरूप बन गया सुक जीव का लेकिन बैक्तरिया को उन्होंने मोनेरा जगत में डाला तो आज हम देखते हैं मोनेरा जगत को हम पढ़ते हैं तो देखे शुरू करते है मोनेरा मोंेडा जो है ग्रीक सब्द यह है मोनासज यह मोनास से बन का बना है ग्रीक सब्द है मोनाश ह। रहता है iron मीस अकेला ठीक है यह भी रहता है गृूप में रहता है इसरत यहां मोनाश्र संब से मिला है मकायला अब बात करें मोंनेडक की तीन क्या है जितने भी च्वाहसं की क कर लाता है और यह procure ciawater保न्प management होता है यह एक कोस्uma है सेल्स को हम सेल्स के बने होते हैं तो मोनेडा जगत जो हमारा है उनी सेल recherche के अंतरगत जो भी जीव इसमें आएंगे हना उसको हम यूनिसियलर केंगे और साथ में ये प्रोकरिटिक होता है में इस पूराना प्रोकरिटिक बना पहले वाला प्रोणा वाला जिसमें बहुत सारे चीजें नहीं अबलेवल है जैसे इसे दुनिया ने तरक्की किया साइंस ने डिवलब्मेंट किया जीवों का धिर धिर बिस्तार होने लगा और जैसे इसे हम आगे किंडम को आगे बढ़ते जाएंगे मोनेडा फिर पोटिस्टा फिर फंजाई फिर पलंटी फिर एनिमलिया आपको बिढ़त प्रेमाने एक जड़ लता हैं सब जीवों में मिलते जाएगी तो आज स्टार्ट हम मोनेडा करने मोनेडा में स्क्या होता है और इसकी जो है सबसे पहले यह बता है यह जो होता है कुस कुस मैं जनरली मैं लक्षन बता दूं आपको कि मोनेडा का एक कोस कि यह होता है जिसको बोले यूनी सेलवर बोलेंगे एक उसकी होता है दूसरा यह होता है कि प्रोकेयोटिक जिसको बोलते हैं हिंदी में और कैंद्र की कैंद्र कि जिसमें कैंदरक नहीं पायाता है अरथाथ इसको बोलेंगे हम प्रो केडियोटिक होता है मिश प्राना घर जिसमें कोई ज्यादा फेसलेटीट क्या करते हैं यह गैस्ट रूम किचन डूम बहाटि भाटि पहराटि के अलग अलग अपार्टमेंट नहीं है केंद्रकी होगा इसका मतलब इसमें नहीं है तो मोनेड़ा क्या हुआ एक कोश्की जीव है और साथ में और केंद्रिक सेल है और इसको ये माना जाता है कि पिर्थवी के पर्थम जीव माना जाता है किसे तो ये जो मुनेरा जगत के अंदर के जीव है कौन कुन जीव है मैं बता रहा हूं अब को ये आता है और इसको क्या काता है और बात करें इसका ये जो रहन सान होता है कहां कहां ये मिलता है कहां कहां पाए जाता है तो सबसे पहले यह जानिए मोनेडा जगत के अंतरगत जो भी जीव आते हैं से बैक्टरिया हुआ यह सब जीव हैं यह सब ऐसे जगह पायाते हैं जहां पे दूसरा जीव जो है किसी को रहना वरा मुश्किल होगा वह भी यहां आसानी से यह रहा जाता है सब्सक्राइब करते हैं आपको बता रहा हूं कि में आपको बता रहा हूं कि मोनेडा का कितने बागों बाटा गया है और उसके अंतरगत क्या-क्या आता है इसका निर्वान है यह मौडर्न है यहां पे लिख सकते हैं कि इसका निर्मान आर्ची बैक्टिरिया से हुआ है और इसका निर्वान कर सकते हैं इसका निर्वान आपको क्या होगा कि पिर्थिवी पिर्थिवी की उत्पत्ति इसके बाद प्रत्ति होई इसके बाद प्रत्ति हो गया उसके बाद भी परेंगे बहुत ही यह पर लेंगे तब हम आपको परते हैं बैक्टरिया को पड़ते हैं उसके बाद है मैको पलाज्म परते हैं यह सारे चीज़ को परेंगे सारे सुवजीब है यह सारे को पढ़ेंगे तो हमारा क्या होगा मोनेडा खतम होगा उसके बाद हम जब आर्फिक पढ़ेंगे तब हमारा मोनेडा जो किंग्डम है वो खतम होगा तब उसके बाद हम पटिस्टा पढ़ाएंगे तो आप देखिए बात करें हम आप बात करें तेहां बनाते हैं इसको बोलते हैं जीवानु हैं इसको जीवानु वोलते हैं तो पहले आप क्या करते हैं अप अपने दोरा बनाएंगास हुआ उसी के द्वारा बरसा के जल में किसी ये खीरे को देखा था मालूम चला क्या है ये कि कुछ है ये बक्रिया होगा नाम ने दिया नाम उसको एहन बर ने दिया लेकिन इसको खोजा था किसने अपने ही द्वारा बनाए गए सिंगल लेंस के द्वारा वर्षा के जल में देखा था देखा था इसके बाद बालाती है 1838-08 इस भी में इहरेन बर्ग इहरेन बर्ग ने बैस्टिडिया सब्सक्राइब सब्सक्राइब करें नाम नहीं दिया पाया अब बात करते हैं यहां पर आपको बदाते हैं कि बैक्टिरिया बैक्टिरिया के अध्यान को बैक्टिरियो लोजिक अते हैं और बैक्टिरिया के अध्यान करने वाले को बैक्टिरियो लॉजिस्ट कहते हैं अर्था जो एन्टोनी वॉन लुएन हॉक है यह एक्टिरियो लॉजिस्ट हो गए ठीक है तो क्या हो गया इस तरह से कहेंगे कि जो अध्यान करता है बैक्टिरियो लॉजिस्ट कहते हैं यह बात आपको बैक्टिरिया क्या क्या होता है इसको देखें सबसे पहले हम अकार की बात करें तो आप देखते हैं बैक्टिरिया के आपकार से माक्रो मीटर तक होता है इसका अकार को देखे लिए परकार देखने से पहले बिच्टिया के परकार देखने से पहले मैं आपको इसकी थोड़वन से क्या होता है यह सबसे पहले यह क्या होता है यूनी सेलर होता है यह कोश किया है यह कोश किया है और साथ में और यह कोश किया है दुसकी दूसरे दूसरा बात है कि यह प्रोक्रिक है जिसे हम और सब्सक्राइब की और केंद्र की और सब्सक्राइब किया है इसमें हम एक पॉइंट आपको यहां पर है गोल जी का है अना यहां पर आपको इंडो प्लाजी रेटिकूलम इंडो इंडो प्लाजमिक प्लाजमिक रेटिकूलम एटीसी नहीं पाए जाता है अर्थात यह केंद्रक रहेगा ते सब परजेंट होगा केंद्रक नहीं है तो नहीं है ठीक है अब यह तिसरा इसमें क्या है पॉइंट यह जो है यह जो है एलाउन या क्या थे हैं गुरूप में मना अकेले या समू में यह रह सकता है अकेले या समू में रह सकता है ठीक है और इसमें जो है सेलवाल परजेंट इसमें जो कोशिकाभित्ती होती है न कोशिकाभित्ती इसमें उपस्तित होती है तो लिख सकते हो इसमें इसमें परजेंट होता है जो भी बिक्रिया होगा उ युक्त को दोरा जो होता है उसके दोरा इसके दौरा यह उसके द्वारा यह ओन जो होता है इसमें और लेंगिक जनन किसके तरह होता है थीजन के दुबरा अब एक चीज़ और इसमें देर लिए इसमें 70S राइबोसौम होता है इसमें क्या होता है यहां चटा पॉइंट यहां लेता हूँ वह सकता है दिखाएने पड़ता हो अब लोगों को इसमें जो है चटा स्वेडबर्ग स्वेडबर्ग यूनिट नाम है जो सुमाप की काई होती है उसमें राइबोसौम यह तरह से नुट्रिशन पोशन है और क्या करते हैं जो बेक्रिया में होता है सत्तर एस राइबोसौम पाई जाता है यह नोट अड़क्टिव होता है इसमें असी पूरे ग ठीक है तो आपको याद रखिएगा स्वेडबर्ग होता है यूनिट होता है और बेक्टरिया में सत्तर एस राइबोसौम कहलाता है हुपाया रहता है तिसमें अकेले रहेगा एलॉन रहेगा सेल वाल परजेंट रहेगा और डिवीजन जो होगा और लेंग जोगा किसके द सबस्क्राइब है अब आगे देखते हैं टाइप्स टाइप्स ऑफ वैक्टरिया बिक्टरिया के परकार तो यहां पर लिसकते हो आपकिरती के अधार पर बैक्टिरिया मुख रूप से पांच परकार का होता है पहला जो है उसको बोलते हैं कोकाई कोकस भी कहीं कहीं पराता है यह क्या होता है यह गोलाकार यह गोलाकार बैक्टिरिया होता है अब कोकाई पहला है कोकाई बैक्टिरिया यह गोलाकार बैक्टिरिया होता है आप इसके संखिया के अधार आप इसको बोलते हैं संखिया के अधार पर कोकाई को निम्न भागों में बाटा गया है काने मतलब है यह तो कोकाई गोलाकार होगा गोलाकार में भी क्या होता है संख्या इसमें कभी कम हैंने कभी थोड़ा ज्यादा होता है संख्या काधार पर इसको हम कई भागों बाटते हैं तो सबसे पहला है मोनो कोकस मोनो कोकस ठीक है तो मोनो कोकस क्या होता है जिसमें सिर्फ एक जिसकी संख्या जिसमें जिसमें सिर्फ एक संख्या हो जिसे देखे यह बला जो हो गया है यह विक्रिया क्या हो गया यह हो गया मोनो कोकस गोल है और सिंगल है इसमें या इसकी संख्या दो होती है यहां आप देखिए है अब सटके रहेगा एक यहां एक यहां यह अलग अलग बना सकते हो इसको करके यह अलग है यह अलग है यह तो सट के दो रहेगा ठीक है यह हुआ मोनो कोकस यह लिए सकते हो मोनो कोकस ठीक है आशाने के सिंगल बना सकते हैं सिंगल यह अलग यह अलग अलग अब भुलिक सकते हो मोनो कोककस ठीक है मोनो कोककस अब तिसरा बात आता है अन्य टेटरा टेटरा कोककस टेटरा वहीं चार होता है तिसरा टेटरा कोककस है इसमें चार की संखिया होती है जैसे यहां पर एक है दो है तीन है चार है एक है दो है तीन है चार है मेंस यह चार की संखिया हम आपको मिलेगा एक साथ जुन्ड में ठीक है तो जुन्ड में मिलेगा तो क्या समझेगा इसको यह कौन सा स्बिक्रिया है तो आपको यह है टेटरा कोककस है ठीक है टेटरा कोककस है मना चार चार जतना रहेगा जतनी संखिया हो सकता वालग बात है लेकिन एक साथ सर्टर के रहेगा चार गुर है तो क्या बोलेंगो इसको हम टेट्रा कोकस इसको इसकी सॉट लेजिए फिर आगे बताता हूं आती है चाउथार नंबर कि एस ट्रेप्टो कोकस जब बैक्टिरिया स्रिंखला रूप में होती है तो क्या कहेंगे इसको एस्ट टूकस देखिया यहां पर पाइसे पिर आईसे पिर जैसे जाता रहेगा सिरिंखला रोप में बना हुआ रहेगा इसो क्या बोलेंगे हम उसको बोलेंगे स्ट्रेपेक्टोस यह क्या अच्ट्रेप्टोस कोककस अर्थी में लास्ट आता है छाहें कि हुआ है कि Isha PrLife अच्छिय क्या होता है कि इसमें बैक्टिरिया परत के रूप में रहती है समझ गया इसमें क्या होता है इसमें विक्टरिया क्या होता है समोह में परत रूप में रहेगा जिसे देखिए एक यहां एक यहां एक यहां एक यहां एक यहां ऐसे करके यह है यह रहेगा परत रूप में रहेगा, ठीक है, सब में आपस में आपस में जुटा हुआ रहेगा, जुटा हुआ रहेगा, ये सब क्या है, ये सब आपको, सब बिंडा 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 समें डाल दीजिए, जितने भी कोशी कांग, इसमें जो हलका फलका जो पायाते हैं, तो यू ठीक है यह होगी आपको कोकाई परकार होगया कोकाई जो होता है यह गोल में संख्या का अधार पर आपको 5 भाग हुआ अब हम दूसरा पड़ते हैं बेसिलस को परेंगे दंडाकार जो होता है इसको फिर स्कीन सॉट लेज़े फिर बताता हूँ आगे जो बचा हुआ है बिक सब्सक्राइब हो रोड को सब्सक्राइब बैक्टिरिया कि इसों कते हैं डंडाकार डंडाकार जीवानूं कि यह होता है जैसे कहें दिखिए फिगर में आप देख सकते इसको यह होगा आपको डंडाकार बैक्टिरिया हो गया यही बैसिलस इसी बैक्टिरिया से दूसरे दही बनने का काम करता है ठीक है यही वार रोड से डाकार के बैसिलस ने लेक्टो बैसिलस जो नाम आता है लेक्टो बैसिलस बैक्टिरिया एस्ट्रोड कोकस बैक्टिरिया जो दु दूसरे डः बनाता है आप इस पारेलम प्रुम क्या होता है यह यह बैक्टरिया को इस्कुरू या थे car होता है तो इस्कुरू या अंद होता है यह सर्पिला कार एक्सक्राइब का बीडियों कि पर्कार का उसके बार होता है यह कोमा यसको ब्ड़न ये मैसीलियम जो होता है यह बिक्त्रिया छोटा है कि सूत्राकार होता इस तरह से बिक्तेरिया तुत्राकार बक्टरिया ठीक है इसको गूल सकते हैं माईसीलियल माईसीलियल इसको हम कर सकते हैं ठीक है यह आपका बक्टरिया का परकार हो गया यह माईसीलियम बीडियो एस्पिरिलम और बेसिलास और कोकाई तो आज आपने मुणेडा जगत को स्टार्ट किया और ब्रोग होते हैं जंतुमें पोदोवें इनसानों में ये लाभानी इसका परेंगा अर्थिक महत परेंगें एक दो वीडियो और बढ़ेगा विक्ट्रिया का तब हम साइनो विक्ट्रिया को पढ़ेंगे ठीक है तो आज इतना ही आप जो बच्चे इसमें जिसका बच्चे छुटा हुआ है मैं तो आनलाइण क्लास 9-10 क्लास चलता है लाइव क्लास चलता है और यूनिट 3 चल ला है उसमें प्लान्ट चल ला है तो जो बच्चे का छुटा हुआ है वो किर्पिया मेरे यूट्यूब चैनल जो है विक्ट्री बाइलोजी क्लासे से है आप उसमें देख सकते हो और करन्ट जो कलास चलता है वो 9-10 चलता है आप उसमें आप सामिल हो सकते हो आगे ठीक है और कंसल्ट नम कर सकते हो किसी प्रकार के कोई प्रशानी हो तो आप हमें परसेनल नमर वाटसाप पर मेसेज कर सकते हो और सबाल जबाब पूछ सकते हो ठिक है ओके आज रहे हैं अज के लिए इतना ही नेक्स वीडियो मिलते हैं तक के लिए गुडबाइब